नमस्कार आप देख रहे हैं वक्त इंडिया और मैं हूँ आपके साथ आसिफ रशीद पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज आने का नाम नहीं ले रहा है और कुछ दिन के अंतराल के बाद पाकिस्तानी रेंजर्स ने शनिवार सुभे एक बार फिर पुंच के शाहपूर सेक्टर में भारी गोला बारी की वही मेंडर के बलोई सेक्टर में भी पाकिस्तानी रिंजर्स ने रिहाशी इलाकों को निशाना बनाया जिसमें एक स्थानी व्यक्ति कम्भी रूप से गायल हुआ है साग्रा गाउं के रहने वाले मुहम्मद यूनेस पाकिस्तानी फाइरिंग की जद में आया जिसे उपचार के लिए मेंडर के सब जिला अस्पताल पहुँचाया गया है वहीं शापूर सेक्टर में भी पाकिस्तानी रिंजर्स की फाइरिंग के बाद स्कूल बंद कर दिये गए हैं और बच्चों को जान बचाने के लिए लोगों के घरों में छुपना पड़ रहा है यानि हालात इतने खराब हैं कि जो बच्चे घर से स्कूल के लिए निकले थे उन्हें वापिस घर लोटना मुश्किल हो रहा है